नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। पेंशन से जुड़ा हुआ एक और नया ताज़ा अपडेट, लेटेस्ट न्यूज़ आप सभी दिव्यांग विधवा वृद्धावस्था और कुष्ठ अवस्था पेंशन धारकों के लिए लेकर हाजिर हो चुके हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं पेंशन सूचना 2023 के अंतर्गत घर बैठे आप अपने मोबाइल फ़ोन से अपनी बैंक पासबुक कैसे देख सकते हैं, कैसे चेक कर सकते हैं, आपको पेंशन मिली है या फिर नहीं मिली है। यदि नहीं मिली तो उसके पीछे क्या बड़ा कारण है आपको पेंशन ना मिलने का, संपूर्ण डिटेल वाइज में यह जानकारी आज आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने जा रही है। निवेदन यही है, वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा, तभी जानकारी आप अच्छे से जान पाएंगे। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सकें। चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, हम आपको सीधे ही राज्य सरकार द्वारा चलाया गया pension portal पर लेकर आ चुके हैं। यहाँ पर आप ऑनलाइन सर्विस देख रहे हैं, अपनी पासबुक देखें, यानी कि आपको कित कितने महीने की पेंशन मिल चुकी है और किस महीने की रह रही है, ये भी जानकारी आप यहाँ से ही देख सकते हैं। यहाँ पर आने के बाद आपको क्या करना होगा, यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना मेंबर आईडी का चुनाव करना होगा, यानी कि जो आपकी मेंबर आईडी है, जब आपने आवेदन किया था, आवेदन करते समय वहाँ से आपको एक मेंबर आईडी मिली होगी, तो वह मेंबर आईडी आपको इस कॉलम में डालनी है। उसके बाद आपको क्या करना है, यदि आपके याद नहीं है मेंबर आईडी तो जिस बैंक में आपकी पेंशन आती है वह अकाउंट नंबर आप इस कॉलम में डाल सकते हैं। दोनों में से कोई भी आपको यहाँ पर डालना होगा। और जो ये सेंसिटिव कैप्चा कोड है, यह कैप्चा कोड आपको इस कॉलम में डालना होगा और शो डिटेल पर आपको क्लिक करना है। केवल और केवल इतना प्रोसेस है। चलिए ये जानकारी हम आपको करके दिखाते हैं। देखिए यहाँ पर हमने मेंबर आईडी जो हमारी पेंशन का है वह डाल दिया है और ये कैप्चा कोड हमने यहाँ पर एज इट इज़ डाल दिया है। अब हम क्लिक करते हैं शो डिटेल पर। आपको इसी प्रकार से स्टेप बाय स्टेप को फॉलो करना होगा और जैसे हमने क्लिक किया, हमारे सामने जो अगला पेज है वह कुछ इस प्रकार से ओपन हो चुका है। यहाँ से हम स्क्रॉल डाउन कर लेते हैं और जो पर्सनल जानकारी है वह हम यहाँ से आप तक साझा नहीं करेंगे, जो महत्वपूर्ण जानकारी है वही हम यहाँ पर आपको दिखाने जा रहे हैं। देखिए यहाँ पर आप समझ सकते हैं, सबसे पहले देखिए पेंशनर बेसिक डिटेल लिखी गई है, जहाँ पर पेंशन धारक का ज़िले का नाम होगा, जनपद का, लोकल बॉडी यानी कि जो आपने एड्रेस दिया हुआ है अपने ग्रामीण का, अपने शहर के क्षेत्र का, अपनी फैमिली आईडी है, मेंबर आईडी है, मेंबर का नाम यानी कि जो पेंशन धारक योजना का लाभ ले रहे हैं उसका नाम देखने को मिलेगा, उसकी उम्र कितनी है, जो आपने आवेदन करते समय एड्रेस दिया था अपना, वह यहाँ पर आपको एड्रेस देखने को मिलेगा। तो ये आपकी पर्सनल डिटेल हो जाती है, तो यहाँ पर आपको स्वयं आप चेक कर लेना है। इसलिए हम आपको बता रहे हैं क्योंकि जो कोई गलतियाँ हो रही है यहाँ से आप अपनी पासबुक से आधार कार्ड से मिला मिला सकेंगे। यदि कोई गलतियाँ पाई जाती है तो हो सकता है आपकी पेंशन इन गलतियों की वजह से रुक सकती है। बैंक खाते में जो आपको हर महीने पेंशन दी जा रही है तो भविष्य में आपको ना दी जाए। अगर कोई गलतियाँ हो रही है तो आपको ये गलतियाँ चेक कर लेनी है। अब यहाँ से हम स्क्रॉल डाउन कर लेते हैं। अब देखिए जैसे हमने यहाँ पर स्क्रॉल डाउन किया, सबसे पहले यहाँ पर आप सीरियल नंबर देख रहे हैं, फाइनेंशियल ईयर है दो हज़ार बाईस तेईस, दो हज़ार बाईस तेईस लेटेस्ट है। यहाँ पर महीना देखिए, फरवरी, जनवरी, दिसंबर। तो यहाँ पर किस किस महीने की पेंशन मिल रही है इन लाभार्थियों को, यह भी हम आपको दिखाएंगे। किस योजना का आप लाभ ले रहे हैं, जैसे ओल्ड एज पेंशन है, widow pension है, divyangpension है या kushtawasta pension है। अब यहाँ पर देखिए आपको कितनी महीने की पेंशन मिल रही है प्रति महीना, तो देखिए छः सौ रुपये हैं, छः सौ रुपये हैं, छः सौ रुपये हैं। यहाँ पर आप अकाउंट नंबर देखिए, ये आपका अकाउंट नंबर है, ये आपका एफ एस सी कोड है, ये आपका स्टेटस है कार्रवाई पराधीन। तो यहाँ से देखिए, अब यहाँ से हम साइड में इसको स्क्रॉल कर लेते हैं। अब देखिए जैसे हम साइड में करेंगे इसको, यहाँ पर आप देख रहे हैं हमने साइड में इसको स्क्रॉल कर लिया है। स्क्रॉल होने के बाद अब यहाँ से आप देखिएगा यहाँ आपका I F S C code आ जाएगा, ये आपका स्टेटस है। तो यहाँ पर आपको स्टेटस आपने देखना है, रिस्पॉन्स डेट यानी कि आपकी किस तारीख में पेंशन आपको मिली है। तो यहाँ पर देखिए इन लाभार्थियों को जो पेंशन दी गई है जनवरी महीने की मिली है और दिसंबर महीने की मिली है, लेकिन जो फरवरी महीने की पेंशन है अब तक यहाँ पर नहीं मिल पाई है। अब यहाँ पर जो ये पेंशन धारक है इनको केवल और केवल यहाँ पर जो पेंशन राशि दी गई है तो इस तारीख में बैंक खाते में आनी थी लेकिन नहीं आ पाई। किस वजह से? तो यहाँ पर रिस्पॉन्स बता रहा है बैंक का कि नो सच अकाउंट, यानी जो इनका अकाउंट है वह यहाँ पर नहीं दिया गया है, नो अकाउंट है, तो यहाँ पर इनका इस वजह से इनको पेंशन का लाभ नहीं मिल रहा है। तो आपको भी ये गलतियाँ चेक कर लेनी है। देखिए ये एक बड़ा कारण है आपकी पेंशन बैंक खाते में ना आने का। तो यदि आपसे कोई गलतियाँ हो रही है इसी प्रकार से आपको अपनी गलतियाँ संशोधन करानी है, आप अपने बैंक में जाइए, अपना बैंक केवाईसी कराइए, अपना पेंशन का ई केवाईसी कराइए और यहाँ पर आपको ये सभी कार्य पूरा करा लेने हैं। और यदि आपके एप्लीकेशन फॉर्म में कोई गलतियाँ हो रही है तो अपनी जल्द से जल्द अपनी गलतियों में भी संशोधन कराइए, तभी आप भविष्य में पेंशन का लाभ प्राप्त कर पाएंगे। यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। अब हम आपको बताते हैं कि आप इस पोर्टल पर कैसे विजिट कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर हमने मोबाइल फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लिया है। इसी प्रकार से आपको भी अपने मोबाइल फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर आने के बाद आपको लिखना है क्या, एमपी पेंशन। एमपी पेंशन आपको लिख कर सर्च कर देना है। अब जैसे हम यहाँ पर एमपी पेंशन लिख देते हैं, एमपी पेंशन हम यहाँ पर पूरा लिखेंगे, एमपी देखिए एमपी पेंशन। अब जैसे हमने ये सर्च किया, सर्च होने के बाद यहाँ से आप देखिए आपको लिखा मिलेगा सामाजिक सुरक्षा pension Madhya Pradesh, social security dot M P dot G O V dot in. अब आपको इस पर क्लिक करना है। हमने क्लिक किया, इस प्रकार से हमारे सामने पेज ओपन हो चुका है। यहाँ पर देखिए लिखा है योजना हेतु पात्रता जाने, आप अपनी योग्यता जान सकते हैं। पेंशन हेतु ऑनलाइन आवेदन, यहाँ से आप आवेदन भी कर सकते हैं। यहाँ पर लिखा है पेंशन बंद होने के कारण, यदि किसी की पेंशन बंद हो गई है, समय से नहीं मिल रही है, तीन या चार महीने हुए, तो यहाँ से आप अपनी पेंशन का जो विवरण है वह विवरण भी आप यहाँ से देख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर एक ये नीचे यहाँ पर शो नहीं हो रहा है, तो हम इस पर क्लिक करने की कोशिश करेंगे। अब देखिए हमारा जो क्लिक है वह यहाँ पर क्लिक हो चुका है। क्लिक होने के बाद हमारे सामने इस प्रकार से अगला पेज ओपन हो चुका है। यहाँ पर आप पढ़ रहे हैं ऑनलाइन सर्विस, तो यहाँ पर आपको नीचे आना है और यहाँ पर जैसे हमने आपको बताया था मेंबर आईडी से या अकाउंट नंबर से अपना जिससे भी आप देखना चाहिए उससे देख सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर ये कैप्चा कोड डालना होगा और शो डिटेल पर क्लिक करनी होगी। इसी प्रकार से आप अपनी पेंशन की संपूर्ण जानकारी देख सकते हैं। यदि आप मध्य प्रदेश के अधीन आते हैं, दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठ अवस्था या तलाकशुदा महिला जिसकी भी आप पेंशन का लाभ ले रहे हैं मध्य प्रदेश के अधीन आने वाले, यदि आप भी अपनी पेंशन देखना चाहते हैं तो तरीका हमने आपको बता दिया है। इसी प्रकार से आप स्टेप बाय स्टेप अपनी पेंशन की संपूर्ण जानकारी अपनी पासबुक देख सकते हैं। पेंशन ना मिलने के क्या कारण है, आपको कारण भी हमने बता दिए हैं। मध्य प्रदेश से अलावा यदि आप किसी और अन्य राज्य के पेंशन धारक हैं, हरियाणा, पंजाब, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, जिस भी आप पेंशन राज्य के यानी कि जिस भी आप राज्य के पेंशन धारक हैं, आपके मन में कोई भी सवाल हो आप निसंकोच होकर हाँ कमेंट कीजिएगा, आपको तुरंत जवाब दे दिया जाएगा। लास्ट में हम निवेदन यही करेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।